नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। शहडोल जिले से एक सनसनीखेज घटना सामने आई है, जहां एक पति ने बर्बरता की सारी हदें पार कर दी। चरित्र संदेह पर कुल्हाड़ी मारकर पत्नी का सर धड़ से अलग कर दिया। हत्या करने के बाद जंगल में सिर और धड़ अलग अलग जगह दफन कर दिया। पुलिस ने आरोपी पति को गिरफ्तार कर लिया है। देवलौंदा थाना क्षेत्र के करौंदिया निवासी रामकिशोर पटेल अपनी पत्नी सरस्वती पटेल के साथ 12 नवंबर के आसपास जंगल में लकड़ी काटने गया था, जहां चरित्र संदेह पर पति ने पत्नी की कुल्हाड़ी से हत्या कर दी। इतने में भी जब उसका मन नहीं माना तो उसका सिर और धड़ दोनों अलग-अलग जगह दफनाकर फरार हो गया था। दोनों के उस रात वापस नहीं लौटने पर परिजनों ने देवलौंद थाने में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। इस दौरान जंगल में महिला की स्वेटर और साड़ी पड़े होने की सूचना पर पुलिस ने पड़ताल की, तब पाया कि रामकिशोर ने पत्नी की हत्या कर दी है। पति रामकिशोर पटेल मजदूरी करने बाहर गया था। एक साल बाद दीपावली में घर वापस आया। रामकिशोर अपनी पत्नी पर चरित्र संदेह करता था, जिसके चलते वह अपनी पत्नी से नफरत करने लगा। इसी कारण अपनी पत्नी को दर्दनाक मौत देकर फरार हो गया था। पुलिस ने पड़ताल के दौरान निवाड़ी जिले के ग्राम करेली से फरार आरोपी पति को गिरफ्तार कर शहडोल ले आई है, जिसे न्यायालय में पेश कर जेल भेज दिया गया है।